नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
देश में कोरोना वैक्सीन लगाने का काम 13-14 जनवरी से शुरू हो सकता है। इस संबंध में स्वास्थ्य मंत्रालय ने जानकारी दी। स्वास्थ्य विभाग के सचिव राजेश भूषण ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस संबंध में जानकारी दी। स्वास्थ्य विभाग के सचिव ने कहा कि डीसीजीआई ने 3 जनवरी को वैक्सीन को मंजूरी दी थी। उस वक्त भी यह उम्मीद जताई गई थी कि देश में जल्द ही वैक्सीनेशन का काम शुरू हो जाएगा। स्वास्थ्य विभाग के सचिव राजेश भूषण ने बताया कि देश में चार वैक्सीन स्टोर करनाल, मुंबई, चेन्नई और कोलकाता में स्थित है, जिन्हें जीएमएसडी कहा जाता है। इसके अलावा देश में सैंतीस वैक्सीन स्टोर हैं। ये स्टोर वैक्सीन को थोक में संग्रहित करते हैं और आगे वितरित करते हैं। मुख्यमंत्री के काफिले पर हुए हमले में छियासठ नामजद और सौ अज्ञात पर एफआईआर। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के काफिले पर हमला करने के मामले में छियासठ नामजद और सौ अज्ञात लोगों के खिलाफ सुखदेव नगर थाने में मंगलवार को प्राथमिकी दर्ज की गई है। मामले में पुलिस ने 24 घंटे में 36 से ज़्यादा लोगों को हिरासत में लिया है। सभी से पूछताछ की जा रही है। बता दें, एसएसपी सुरेंद्र कुमार झा ने बताया कि सभी हिरासत में लिए गए लोगों से पूछताछ की जा रही है और सीसीटीवी फुटेज से भी उनकी पहचान की जा रही है। मुख्यमंत्री के काफिले पर हुए हमले की जांच को बनाई गई उच्च स्तरीय समिति। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के काफिले पर हुए हमले की गंभीरता को देखते हुए पूरे घटनाक्रम की जांच के लिए सरकार ने दो सदस्यीय उच्च स्तरीय समिति का गठन किया है। इस समिति में भारतीय प्रशासनिक सेवा और भारतीय पुलिस सेवा के एक एक वरीय अधिकारी शामिल किए गए हैं। समिति को मुख्यमंत्री के काफिले पर हुए हमले की पूरी जांच कर विस्तृत प्रतिवेदन यथाशीघ्र समर्पित करने को कहा गया है। इसके अलावा रांची के उपायुक्त और वरीय पुलिस अधीक्षक से शोकाज की मांग की गई है। रांची और बोकारो से आठ मेमू पैसेंजर ट्रेन चलाने की मंजूरी। भारतीय रेलवे कई ट्रेनों को फिर से शुरू कर रहा है। बता दें, कई रूट पर अब पैसेंजर ट्रेनों का परिचालन शुरू हो रहा है। ट्रेनों का परिचालन सामान्य करने की रेलवे बोर्ड ने रांची और बोकारो से आठ मेमू पैसेंजर चलाने की मंजूरी दे दी है। यह पैसेंजर ट्रेन रांची, बोकारो और हटिया से बंगाल के लिए चलेगी। रेलवे बोर्ड ने इन पैसेंजर ट्रेनों की समय सारणी भी जारी कर दी है। छह जनवरी से ये ट्रेनें चलनी शुरू होगी। ओरमांझी युवती हत्याकांड में एक महिला ने अपनी बेटी होने का किया दावा। रांची के ओरमांझी में युवती की गला काटकर हत्या मामले में रांची के सदर इलाके की रहने वाली एक महिला ने अपनी बेटी होने का दावा किया है। महिला ने कहा है कि उसकी बेटी पिछले तीन महीने से गायब है। इसको लेकर महिला ने सदर थाने में गुमशुदगी का मामला भी दर्ज करवाया था।
पूरे राज्य में ई चालान सिस्टम शुरू। परिवहन विभाग ने पूरे राज्य में एक साथ ई चालान व्यवस्था को लागू करने के लिए तैयारियां पूरी कर ली है। बता दें, रांची जिला को पहले से ही ई चालान काटने के लिए एचडीएफसी बैंक के सहयोग से मशीन उपलब्ध करा दी गई है और अब शीघ्र ही पूरे राज्य में चौबीसों घंटे ई चालान काटने की व्यवस्था होगी। सोमवार को सड़क सुरक्षा विभाग की ओर से इस संदर्भ में परिवहन विभाग के पुलिस अफसरों को रांची के एटीआई में प्रशिक्षण दिया गया। देवघर में तीन युवकों की गोली मारकर हत्या। झारखंड के देवघर में सनसनीखेज वारदात हुई है। बता दें, जसीडीह थाना क्षेत्र के बागमारा गांव के एक निर्माणाधीन मकान में मंगलवार की सुबह तीन युवकों का शव मिला है। तीनों की मौत गोली लगने से हुई है। मौके से एक पिस्टल भी बरामद हुई है। पुलिस मामले की जांच में जुट गई है। तीनों युवक इस घर में क्या कर रहे थे, ये फिलहाल स्पष्ट नहीं है। घटनास्थल से नशीला पदार्थ भी बरामद किया गया है। झारखंड में कोरोना वैक्सीनेशन के पहले फेज के लिए बने तीन ग्रुप। कोरोना वैक्सीनेशन की तैयारी रांची जिला में जारी है। बता दें, रांची जिला के सभी प्रखंडों में वैक्सीनेशन के लिए करीब दस दस वैक्सीनेशन सेंटर बनाए जाएंगे। रांची डीसी छवि रंजन ने वैक्सीनेशन से संबंधित तैयारियों की समीक्षा करते हुए कई दिशा निर्देश दिए। एक सेंटर में पाँच लोगों की टीम होगी। बता दें कि कोरोना वैक्सीनेशन के पहले फेज में तीन ग्रुप बनाए गए हैं। इसमें सबसे पहले हेल्थ केयर वर्कर्स, इसके बाद फ्रंट लाइन वर्कर्स और फिर पचास साल या उससे ज़्यादा उम्र के लोग होंगे। झारखंड में एक सौ इक्यावन नए संक्रमित की पुष्टि हुई है, जो रांची से सैंतालीस, बोकारो चौदह, देवघर दो, धनबाद सत्रह, दुमका एक, पूर्वी सिंहभूम बारह, गढ़वा तीन, गिरिडीह तीन, गुमला चार, हजारीबाग दो, जामताड़ा दो, खूंटी तीन, कोडरमा पाँच, लातेहार नौ, लोहरदगा एक, पलामू सोलह, रामगढ़ दो, सरायकेला तीन, सिमडेगा एक व पश्चिमी सिंहभूम से चार मरीज मिले हैं। बता दें, झारखंड में दो लोगों की मौत हुई है। मृतकों में रांची और हजारीबाग से एक एक मरीज शामिल हैं। झारखंड में कुल मौत एक हज़ार अड़तीस है। वहीं झारखंड में कुल एक्टिव केस चौदह सौ बाईस है। भारत में नए केस सत्रह हजार नौ सौ आठ मिले हैं, जबकि एक्टिव केस दो लाख चौबीस हज़ार पाँच सौ चौंसठ है। वहीं भारत में कुल मौतों की संख्या एक लाख पचास हज़ार एक सौ इक्यावन है। मुख्यमंत्री का काफिला रोकने का प्रयास साजिश, डीजीपी। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन का काफिला रोकने और हमला करने के मामले में झारखंड के डीजीपी ने बयान दिया। डीजीपी ने साफ शब्दों में कहा, मुख्यमंत्री पर हमला करने की सुनियोजित साजिश थी और इस घटना में जो लोग भी शामिल हैं किसी को छोड़ा नहीं जाएगा। डीजीपी ने कहा, ऐसे लोगों को कुचल दिया जाएगा, गुंडागर्दी बर्दाश्त नहीं की जाएगी। डीजीपी ने कहा, घटना में जो लोग भी होंगे उनको कठोर से कठोर सजा दिलाई जाएगी।
झारखंड सरकार ने किसानों को ठगने का किया काम। किसान बेरोजगार संघर्ष मोर्चा के तत्वावधान में झारखंड सरकार के वादा खिलाफी को लेकर गोला प्रखंड के डीवीसी चौक पर एक दिवसीय धरना प्रदर्शन का आयोजन किया गया। इसकी अध्यक्षता किसान नेता देवेंद्र दागी व संचालन युवा नेता गजानंद मुंडा ने किया। कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के रूप में किसान बेरोजगार संघर्ष मोर्चा के केंद्रीय संयोजक पंकज महतो ने कहा कि झारखंड सरकार किसानों का ठगने का काम कर रही है। न किसानों का कर्ज माफ हुआ, न ही फसल बीमा का भुगतान हुआ है। सीएम हेमंत सोरेन को मारने की हो रही साजिश, मंत्री भोक्ता। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के काफिले पर सोमवार शाम ओरमांझी में हुए हमले को लेकर श्रम मंत्री सत्यानंद भोक्ता ने भाजपा पर हमला किया है। उन्होंने एक ट्वीट के जरिए आरोप लगाया है कि भीड़ द्वारा मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की हत्या की कोशिश की जा रही है। उन्होंने बीजेपी पर निशाना साधते हुए ट्वीट में लिखा कि बीजेपी शर्म करो, लोकतंत्र में भीड़ तंत्र की कोई जगह नहीं है। मुख्यमंत्री ने सुनी आम लोगों की समस्या। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने अपने आवास पर आम लोगों की समस्या सुनी। इस दौरान उन्होंने उनकी समस्याओं के समाधान का आश्वासन दिया। सीएम आवास पर दोपहर बड़ी संख्या में लोग अपनी व्यवस्था पीड़ा लेकर पहुंचे। सीएम सोरेन ने एक एक कर सभी की बातें सुनी और उनकी परेशानी समझी। बता दें, मौके पर मौजूद अधिकारियों को मुख्यमंत्री ने निर्देश देते हुए त्वरित समाधान करने के लिए कहा। महिला जवान से लेकर बुजुर्ग भी अपनी परेशानी लेकर मुख्यमंत्री के पास पहुंचे थे। बाबूलाल मरांडी ने पुलिस प्रशासन पर उठाए सवाल। झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री सह भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के काफिले पर पथराव के मामले में की जा रही कार्रवाई पर सवाल उठाए हैं। उन्होंने कहा कि सरकार को पहले उन पुलिस अफसरों के विरुद्ध कार्रवाई करनी चाहिए जो मुख्यमंत्री की सुरक्षा व्यवस्था में लगे थे। उन्होंने इसे खुफिया विभाग और पुलिस प्रशासन की पूरी विफलता बताई है। बाबूलाल ने मंगलवार को रांची स्थित भाजपा प्रदेश कार्यालय में सिमडेगा से रूबरू होते हुए कहा कि सरकार पहले उन थानेदारों के विरुद्ध कार्रवाई करे जो दुष्कर्म की घटनाएं रोकने तथा अपराधियों को गिरफ्तार करने में विफल रहे हैं। जैप के 141वें स्थापना दिवस पर शहीदों को दी गई श्रद्धांजलि। डोरांडा स्थित जैप ग्राउंड में 5 जनवरी को झारखंड सशस्त्र पुलिस का 141वां स्थापना दिवस मनाया गया। बता दें, कार्यक्रम आरंभ के मुख्य अतिथि डीजीपी एमवी राव सहित अन्य वरिष्ठ पुलिस अधिकारियों ने सर्वप्रथम शहीद स्मारक पहुंचकर शहीदों को श्रद्धांजलि दी। झारखंड में बंजर जमीन पर लग सकेंगे सोलर पावर प्लांट। राज्य में बंजर जमीन पर सोलर पावर प्लांट का निर्माण अब सुगम होगा। इस योजना के तहत किसान अथवा किसानों के समूह, ग्राम पंचायत और विकासकर्ता बंजर भूमि पर न्यूनतम 0.5 मेगावाट व अधिकतम 2 मेगावाट का सोलर पावर प्लांट लगा सकेंगे। प्लांट के जरिए पैदा होने वाली सौर ऊर्जा को झारखंड बिजली वितरण निगम लिमिटेड 25 वर्षों के समझौता के तहत खरीदेगा। बता दें, सौर ऊर्जा खरीदने की दर निर्धारित करने के लिए प्रस्ताव जेबीवीएनएल ने झारखंड राज्य विद्युत नियामक आयोग को भेजा था। इस प्रस्ताव पर अंतिम जनसुनवाई मंगलवार को ऑनलाइन प्रक्रिया से पूरी की गई। जल्द ही सौर ऊर्जा खरीदने की दर निर्धारित कर ली जाएगी।
झारखंड की तीन कंपनियों की चार करोड़ की संपत्ति जब्त। ईडी। ईडी ने फर्जी लीज चालान के आधार पर अवैध लौह अयस्क की ढुलाई मामले में तीन बड़ी कंपनियों के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट में कार्रवाई करते हुए उनकी चार करोड़ दस लाख तिरासी हजार दो सौ इकतालीस रुपये की संपत्ति को जब्त किया है। बता दें, इन कंपनियों में Tirupati Balaji enterprises, Apical Exim private limited व रामगढ़ स्पंज प्राइवेट लिमिटेड शामिल है। ईडी ने इससे संबंधित अंतिम जब्ती आदेश भी जारी कर दिया है। दुमका में ट्राइबल टूरिज्म को बढ़ावा। दुमका की उपायुक्त राजेश्वरी बी ने मंगलवार को कहा कि सूबे की उपराजधानी दुमका को ट्राइबल टूरिज्म के रूप में विकसित करने का ब्लूप्रिंट तैयार है। इसके लिए दुमका में ट्राइबल म्यूजियम का निर्माण कराया जाएगा। आने वाले दिनों में यहां पर्यटन के विकास पर खास तौर पर ध्यान केंद्रित किया जाएगा। उपायुक्त ने यह बात मंगलवार को समाहरणालय में हुई डिस्ट्रिक्ट टूरिज्म प्रमोशन काउंसिल की बैठक में कही। दलित विरोधी सरकार में दलितों पर बढ़ा अत्याचार, अमर बाउरी। अभी तो यह अंगड़ाई है, बाकी अभी लड़ाई है। जब राज्य के 50 लाख अनुसूचित समाज के लोग अपने हक और अधिकार के लिए एकजुट हो जाएंगे तो रांची के morabadi maidan और होटवार जेल भी राज्य सरकार के लिए छोटा पड़ जाएगा। उक्त बातें चंदन कियारी विधायक सह पूर्व मंत्री एवं भाजपा अनुसूचित जाति मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष अमर बाउरी ने कही। वह मंगलवार को राजभवन के समक्ष राज्य में दलितों की उपेक्षा, शोषण, ठंड एवं भूख से लगातार हो रही मौत व अत्याचार के खिलाफ राजभवन के समक्ष आयोजित धरना में बोल रहे थे। नक्सलियों के खिलाफ अभियान में और तेजी। गृह मंत्रालय के विशेष सलाहकार के विजय कुमार मंगलवार को पश्चिमी सिंहभूम पहुंचे और जिला में चल रहे नक्सल अभियानों की समीक्षा की। इस दौरान उन्होंने जिला पुलिस और सीआरपीएफ के वरीय अधिकारियों के साथ बैठक कर अभियानों की रणनीति पहलुओं पर विचार विमर्श किया। कुमार ने बाद में पत्रकारों से बातचीत करते हुए कहा कि झारखंड में नक्सलियों के खिलाफ चलाए जा रहे अभियान में और तेजी लाई जाएगी। ग्रीस में भारत के राजदूत ने मुख्यमंत्री से की मुलाकात। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से मंगलवार को ग्रीस में भारत के राजदूत अमृत लुगुन ने शिष्टाचार मुलाकात की। इस मौके पर मुख्यमंत्री सोरेन ने लुगुन को शॉल ओढ़ाकर स्वागत किया और उन्हें एक पुस्तक भेंट की। गौरतलब है कि लुगुन झारखंड के सिमडेगा जिले के हुरदा थाना क्षेत्र स्थित मरानी गांव के निवासी और भारतीय विदेश सेवा के उन्नीस सौ नवासी बैच के अधिकारी हैं। रामगढ़ में डायन प्रथा उन्मूलन जागरूकता वाहन रवाना। डायन प्रथा उन्मूलन के उद्देश्य से मंगलवार को उपायुक्त संदीप सिंह ने जागरूकता वाहन को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। मौके पर उपायुक्त संदीप सिंह ने कहा कि डायन प्रथा प्रतिषेध अधिनियम 2001 के प्रावधानों एवं लोगों को डायन प्रथा के उन्मूलन के प्रति जागरूक करने के उद्देश्य से समाहरणालय के ब्लॉक ए से जागरूकता वाहन को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया गया है।
नीति आयोग के ताज़ा रैंकिंग में रामगढ़ को पहला स्थान। भारत सरकार के नीति आयोग द्वारा पूरे देश में कुल 112 जिलों को चिन्हित किया गया है। यह सभी वैसे जिला हैं जहां पर शिक्षा, स्वास्थ्य, कृषि एवं अन्य क्षेत्रों के विकास हेतु विशेष ध्यान देने की जरूरत है। इन सभी जिलों को आकांक्षी जिला के रूप में जाना जाता है। इन जिलों में हुए विकास कार्यों के आधार पर नीति आयोग द्वारा प्रत्येक महीने रैंकिंग जारी की जाती है। इसी क्रम में नीति आयोग द्वारा जारी की गई ताज़ा रैंकिंग में रामगढ़ आकांक्षी जिले को पहला स्थान प्राप्त हुआ है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.